कि तरीक के question लेए अपना Feedback हमेश हो देना मत भूलिएगा क्योंकि आपकी feedback से हमारा question त्यार होती है आगे के हम question लेते हैं तो question है सहती में रस्कौ और्थ है सहती में रस्का क्या अर्थ हो प्सण आप सभी के सामने है जिस तरीके से question पूचे गए हैं वही question हम ले लिए हैं कुछ इसमें साहित के भी question आते हैं तो साहित में रसका क्या अर्थ है तो option यहां पर हमारे कौन सा सही होता है कि आपको जादा नहीं लेकिन दो से चार्श सिगेंड का टाइम जरूर देंगे आप लोग कहते हैं बहुत जल्दी करते हैं तो जल्दी विल्कुल भी नहीं करेंगे option हमारे यहां पर सही होता है साहित से मिलने वाली आनंद की अनुभूती रसका साथ धी करत होता है आनंद ना तो हिन्दी भासा कि किसी कभी को पढ़ने या सुने से जिस आनंद की प्राप्ती होती है उसे रस कहते हैं नेक्स है दोहा चंद में कितने चरण होते हैं यह आर्ध सम्मात्रिक चंद है यह ध्यान देजीगा अर्ध सम्मात्रिक चंद है दोहा इस चंद के प्रथम और तिरती चरण में पहले और तीसरे चरण में 13-13 मात्राएं होती है कितनी होती? 13-13 मात्राएं होती है ये भी question पूछा गया कैसा अर्दसम मात्रिक चरण ये question भी पूछा गया है यहाँ पर एक question आपका ये मिला दूसरा ये मिला तीसरा आपका ये मिल रहा है पहले और तीसरे चरण में कितनी मात्राएं होती, 13-13 मात्राएं होती है और दूसरे और चौते चरण में कितनी होती है, 11-11, तो इस तरीके से आपके 4 question त्यार हो गए, ठीक, अब next question, भासा में शब्द और अर्थ की द्रिष्टी से सौंधरी उत्पन करते हैं कौन रस अलंग कार गुंड या चंद प्रेस अपसे को जरूर प्रिस कीजिए गलाई इस तरीके बसंग नोटिफिकेशन नहीं हता तो यौटिफिकेशन प्रेस करने की वा जितने भी हम ऑक्डिफिकेशनРЕ David Turist करीगा सबिए अंप Final न तो साथ साथ में इस विल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा तभी सारा नोटिफिकेशन आता है और तो कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम भी होती है तो यहां पर ऑप्सन हमारा सही होगा भी अलंकार भाशा में सब दौर अर्थ की दृस्टी से सौंदर रुत्पन करने वाले को क करेंगेगे चले तो दीखिए सब्दालंकार अर्था लंकाल और उभ्या लंकार भी लिया जाता है नेक्स है यह सब्थे और कि प्रकार के बियो से ऊसे होता है तुर अप्षिन हमारे यहां पर सभी होता है अंतस ठीक है हिन्दी में विंजन रणों के संख्या कितनी है तैतिस अभी पिछले वीडियो में आपको बताया था तैतिस है और यह नष्वार का फॉर्फ टेह जाए छलसर सारा लाव अंतस्त बेंजने और उस मेंजन कौन कौन से यह studied पूछा गया आ जान में सुछ सब्सक्राइब ए कौन से इस परसे बेंजन का से मतक होते हैं ठीक है और आयोग वह में अंग और इसमें बहुत सारे कोश्चिन आपके तयार हो गए इस कोश्चिन से जितना भी हम एक्स्ट्रा पॉइंट बता रहे हैं इससे आपके सारे कोश्चिन तयार हो रहे हैं नेक्स्ट है निम्लिखित में से कौन सा शब्द इस्त्रे लिंग है निम्लिखित में से कौन सा शब्द इस्त्रे लिंग है अप्शन हमारा कौन सा सही होगा आप लोग को मेरी आवा सुनाए दे रही है तो आप लोग जल्दी जल्दी से रप्लाई करिए है कि अंधन सब के रिपलाइद देख रहे हैं आप लोग विलकूल भी परैशान मत हुए गागा कि हम किसी के रिपलाइद देखके नहीं बोल रहे हैं तो ओप्सन न माहरे यहां पे शही होता है ऩी ग नेक्स्ट है कि वचन किस वचन किसका बहुत कराता है विकल आराम से पढ़ लेजी आप लोग वचन किसका बहुत कराता है ओप्सन हमारा एक सही होता है यहां पे ए प्राणी या वस्तू के एक या अनेक होने का इंदी में दो बचन होते हैं कौन कौन से कौन कौन से दो बचन पहला होता है एक बचन दूसरा होता है बहु बचन नेक्स है उसने तेड़ी चाल चली वाक्य में कौन सा कारक है ध्यान दीजिएगा यह question सारी standard level के है यह cutting question है कुछ उसने टेड़ी चाल चली, वाक्य में कौन सा कारक है? ओप्सन मारा सही होता है, D. करता कारक कारक किसे कहते हैं? संग्या सर्बनाम के जिस रूप में वाक्य के अन्य शब्दों के साथ उसका संबंध सूचित हो, उसे कारक कहते हैं संबंद सूचित हो उसे कारक कहते हैं और जैसे हिंदी में कारकों की संख्या कितनी होती यह कोशन पूछा गया हिंदी में कारकों की संख्या होती आठ कौन-कौन से कारक होते हैं करता कर्ता कर्म करण संप्रदान अपादान संबंद आधिकरण करता कर्म को हो गया करन से हो गया संप्रदान को के लिए होगया आपादान से अलगाव का जिसमें में वहता है समन्द का के की रहारएरि कटा ए मैंपर पर जाते समगो धन में अभी मैंने बता है ठीक है नेक्स चलते हैं हाँ निभल कि मैं से किस्वाकि में सर्वनाम का पृआ वा किस्वाकि में सर्वनाम का प्रयोग होऊ व invincible पूलोग पढड लिजे फिर सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजे तहीं लोग आरे ना कि अल Springs नमारा कॉन होगा है ओं ऐस अहीं होता है भी मैं कल दिल्ली जा रहा हूं मैं कल दिल्ली जा रहा हूं आप सभी जानते हैं जो शब्द संग्या की अस्थान पर प्रयुक्त होते हैं उसे सर्वनाम कहते हैं तो सर्वनाम मैं हुआ आप हुआ हुआ जो यह सब तो यहां पर क्या है मैं सर्वनाम है मैं क्या है सर्वनाम है तो हिंदी में सर्वन सब्द की विशेषता बताता है संग्य की किस की बताता है संग्य सर्वनाम की विशेषता जो बताते हैं उसे क्या कहते हैं नेक्स है कर्म के आधार पर क्रिया के कितने व्यद होते हैं अप्सन यहां पर हमारा सही होता है डी दो व्यद होते हैं पहला कौन सा सकर्मक सकर्मक हो गया दूसरा अकर्मक ठीक है चलिए नेक्स कोशन की तरफ चलते हैं व्याकरण में व्याकरण में काल का क्या अर्थ है व्याकरण में जो काल प्रियुक्त होता है उसका क्या अर्थ है अप्सन नमारा सही होता है बी समय व्याकरण में काल करत होता है समय और हिंदी में कितने काल होते हैं हिंदी में तीन काल होते हैं कौन-कौन से भूत काल भूत काल वर्तमान काल और भविश्यकाल ठीक अब भूत काल के भी अलग वेद होते हैं और वर्तमान काल के भी अलग वेद होते हैं वविशकाल के भी अलग वेद होते हैं चलिए बता देते हैं भूत काल के भेद कितने होते हैं लगबद जो सामाने भूत हुआ, आसन भूत हुआ, पूर्ड भूत हुआ, पूर्ड भूत हुआ, पूर्ड भूत हुआ, संदिक्द भूत हुथ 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 यह यह मैं हमब्ष है रेखांकित में कौन सा कारक है तो यह रेखांकित में कौन सब्सक्राइब प encontramos सब्सक्राइब के जिसके लिए कुछ कीया जाए JUST को कुछ दिया जाए उस संप्रदान कारक क्या होती को क्या के लिए कि कंडी मैं कुल कितने काषिंग होते हैं आपनों कॉमेंगों कोमेंट करके जरूब बताइएगा चलिए छे साथ आठ चार यह बिकल्प है आप सभी के नेक्स ते आसान थोड़ा सब दिया है भासा सिक्षक में होना चाहिए भासा सिक्षक में क्या होना चाहिए अप्सन मारा कौन साथ होगा आप लोग ऑप्सन बताइए भासा सिक्षक में चलिए आप लोग की कॉमेंट पढ़ लेते हैं ठीक है वेरिगुड और बहुत ही आसान सा ऑप्सन कभी कभी हम अगर थोड़ा से कॉंसेंट्रेट होते हैं तो रिप्लाई हमें बहुत ही आसानी से मिल जाती है आप अबस्यक नहीं पहली बात पूछा जाए रहा है अप्सन हमारा सही होता है डी रसायन रसायनों का ज्ञान होना ठीक है आगे चलते हैं बहुत ही आसान सा क्वोस्चन था गद्य सेक्षण में कठनाईयों का निवारन किया जा सकता है कैसे ओप्सन हमारा सही होगा D, ये सभी, इन सभी के माद्यम से गद्धी सेक्षन में कट नहीं होगा निवारण किया जा सकता है नेक्स्ट है प्रात्मी किस तर पर कविता सेक्षन उप्योगी नहीं होगा जिस तरीके से आपके UPJP question पूछे जाते हैं यहां पर पूरे question लिए, आप कह सकते हैं कि model paper, यह model paper आप बता सकते हैं कि यह model paper है इसी तरीके से question पूछा जाएगा, यहां पर पेड़ागोजी से question कम आता है कभी-कभी दो आ जाता है, कभी-कभी, तो मतलब समझ लीची ना के बराबर ही कह सकते हैं लेकिन इतना मान के चल सकते हैं कि पास question, पास से जादा कभी आता ही नहीं है तो यहां पर देखिए, प्रात्मी कि स्थर पर कभीता सिक्षन उपयोगी नहीं होगा ओप्सन नमारा कौन से सही होगा? ओप्सन उपयोगा C, जो कभीता इंतर रास्टी वादों से संबंधित हूँ ठीक? नेक्स्ट कोश्चन की तरप चलते हैं हिंदी भाजा और साहित्य. नामक ग्रंथ के लेखक है, हिंदी भाजा और साहित्य नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? अप्सन नमारा कौन सा सही होगा ओप्सन नमारा सही होता सी डॉक्टर श्याम सुंदर दास नेक्स्ट कोशिन की तरफ चलते हैं भासा सिखाने का सही क्रम क्या है बासा सिखाने का सही क्रम क्या है most important question है option नमारा सईयोगा B सुनना, स्रमड करना, बोलना, पढ़ना, लिखना हिन्दी में हैं कह देते हैं सुबोपल तो सु से सुनना हो गया, स्रमड करना, वो से बोलना, पाष से पढ़ना, फिर लिखना ठीक है? सुबोपल तो next question की तरफ चलते हैं निम्लिकित में से कौन सा शब्द तत्सम सब्द नहीं है। ओप्सन नमारा कौन सा सही होगा। शोग, पृत्वी, चंद्र, परक। तो यहां पर हमारा ओप्सन सही होता है दी, परक जो है तत्सम शब्द नहीं है। ठीके, परक का तत्सम क्या होगा। परिक्षा। ठीके, और यह चंद्र का यह तो तत्सम यानि कि खाली परक तत्सम नहीं तो तीनों तत्सम है। तो इन तीनों तत्सम के तत्भों क्या होगा। चंद्र का तत्भों क्या होगा। चांद होगा। और प्रत्वी का तद्भों क्या होगा प्रत्थवी और यहां प्रत्थवी ऐसे ही लिखा जाएगा प्रत्थवी इस तरीके से ठीके यह हो गया चलिए आगे चलते हैं किस बिकल्प में सभी शब्द तद्भो शब्द हैं किस बिकल्प में सभी शब्द तद्भो शब्द हैं ध्यान से पढ़ लीजी इसमें थोड़ा सा टाइम चाहिए ओप्सन नमारा सही होता है ए आग जीव घर ठीके यह सभी तद्भों है इसका तद्भों आग का अगनी हो जाएगा जीव का जीवा हो जाएगा घर का ग्री हो जाएगा ठीके आगे चलते हैं नेक्स्ट कोशन दिएगे बिकल्पों में से कौन सा बिकल्प दूथ का परियायन नहीं है पर साब सभी लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करते चाहिएगा और जितने भी लोग नए देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा आपकी तैयारी में बहुत ही काम आ मारे सही होता है डी अमी अमी दूथ का परियायन नहीं है किसका है अमरित का अम रित के और परियाय मेची कौन-कौन से से पूछा जाता प्यूस हुआ प्यूस भी पूछा जाता है सुधा यह सब है और दुख्थ का एक आपको बता देते हैं पाय यह भी है पाय और गौरस भी है ठीक है चलते हैं सापेक्ष का सही विलोम शब्द क्या होगा निर्पेक्ष परोग्ष प्रतिपक्ष इसपस्ट सापेक्ष का सही विलोम शब्द है ए निर्पेक्ष ठीक है? आगे चलते हैं अंक शब्द के अनेक आर्थी सब्द समू का चैन कीजिए अंक ध्यान से कोशन पढ़िए अंक शब्द के अनेक आर्थी सब्द समू का चैन कीजिए ओप्सन हमारा कौन सा सही भागा? औप्सन हमारा सही औब तबी गोंध संक्या अध्याय देखिए हिन्ने में कुश्ट सब्द एक ही अर्थ वाले होते हैं उन्ही को अनेक आर्थी या अनेक आर्थी सब्द कहा जाता है ध्यान देजिएगा जैसे अंग शब्द के अनेकार्थी कौन-कौन से गोध है गोध गोध नहीं गोध है संख्या अध्या यह सब ठीक है अपराद बोध होने से होने वाली गलानी वाक्यांश के लिए एक सब्द लिखिए आपराद बोध से होने वाली गलानी वाक्यांश के लिए एक सब्द लिखिए पराद बोध से होने वाली गलानी बिस्तरित बात को संचेप में कहना वाक्यांस के लिए एक शब्द कहलाता है इसमें पश्यत आप होगा अच्छा आत्मगलानी कुछ-कुछ दिमाग में आ रहा होगा तो आत्मगलानी मिली होते जब अपने आप में खेद होना अपने आप में खेद होने के लिए आत्मगलान अठ नेक्स इत चीर के यह इए सही बीकल्प का चेयन कीजिए उसका आर्थ कौन कौन होगा विकल्प में से चीर का कौन सीवह होगा और विकल्प कौन साओ अपसनमारा सध़ी होता है डी पुराना छीर मतलब पुराना छीर मतलब वस्त्र ठीक है ऐसे शब्द होते हैं जो कभी-कभी इनका उचारण मात्रा ये वर्ड लगभग मतलब कुछ चीज़ें होती जैसे इसमें जो उचारण होता है वो लगभग समान होता है लेकिन उसमें मात्रा वगरह गलत होती है गलत कहने हो तब अलाग अलग होती है है लेकिन उसमान होता है लेकिन अर्थ में भिन्नता होती है जैसे चीर और चीर का अर्थ पुरान अंत बर हो जाएगा चीर का मतलब पुराना चीर का मतलब होता है वस्त्र अहई है नसार्त सही लगभग रंगीला Cop Really辛ड में किस प्रत्य का पर्यूर व्रम हुआ है कि विकल्प आप सभी के सामने है तो यहां पे गीला इला यह ओप्शन हमारा सायोगर डी इला रंगीला शब्द में इला प्रत्य का प्रयोग हुआ है इला सब्द से और बनने वाले शब्द कौन से होंगे पत्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ् इसका संधी भी छे धम करेंगे तो सूर्य धन उदै कौन से संधी हो गई इदम से क्लियर पता चल रहा है गुर्ण संधी हो गई गुर्ण संधी आ या आ के बाद क्या आता है एक मेंद रुक्ना क्या आता है इबड़ी उ बड़ा उ अश्रा आये तो क्या हो जाता है इका ए हो जाता है इका ये इसका दोनों का क्या हो जाएगा इ और बड़ी ए का ए हो जाता है उ और उ का क्या हो जाता है ओ हो जाता है श्रा का अर हो जाता है ठीक है सुर्य अदों में इसी तरीके से हुआ है कि क्या हुआ है आ और उ मिल करके क्या बन गया है ओ छली आगे चलते हैं कि सज्जन शब्द में समास है सज्जन शब्द में समास है कौन सा समास होगा सज्जन में ओप्सन हमारा सही होता है एक कर्मधारे समास ठीक है अठीक क्तिन सेilles गसिश्च्जन है या उपमह रखव का समझ धोटा है ना कि वाच्ये के कितने भेड होते हैं वाच्ये के तकत्ने भेड होते हैं दो पांच साथ तीन आपस्नना कौन करते वाच्छ हो गया कर्म वाच्छ हो गया और क्या हो गया भाव वाच्छ ठीक करते वाच्छ में करता की प्रधानता होती है कर्म वाच्छ में कर्म की प्रधानता भाव वाच्छ में भाव की प्रधानता होती है नेक्स्ट है वहां दिन भर पढ़ता है रेखांकित पद्ब में यहां पे अभ्यय का ब्येद बताईए अब यहां पे रेखांकित क्या है दिन भर है ठीक है ऑप्षन यहां प्याप अ मरसंयोता इंग Signal recite अब यहां पर बताते हैं वह दिन भर पढ़ता रहता है वह दिन भर पढ़ता रहता है वाक्य में दिन भर क्या है निपात का अर्थ होता है निपात का अर्थ अनेक होता है ठीक है इसलिए क्या निपात कह जाते हैं निपात का कोई लिंग वचन नहीं होता है में लिए इसका प्रियोग अभ्याय को लिए रहे होता है इसलिए अप्समरारे यहां पर सही होता है भी नेक्स्ट क्रफ चलते हैं और अब दिए गे विराम चिन का नाम है कोश्टक में दिए गे विराम चिन का नाम क्या है तुट यह त्मारा से गड़ी आप सभी को पता है भिसमें वो दग अ ठीक है अब पूर्ड बिराम इस तरीके से लगता है अल्व बिराम ऐसे होता है कॉमा योजव चिन डैस प्रस्ट आच ऐसे होता है उद्धरांड चिन ऐसे इनवाड पाउम में ठीक है तो चलिए नेक्स कोशन की दर मुहाबरे का अर्थ है। बाल की खाल निकालना मुहाबरे का अर्थ है। क्या अर्थ होगा। Option हमारा सही होता है। C बहुत मीन मेट निकालना। ठीके। Next है। 4 दिन की 4 दिनी फिर अधेरी रात। लोकोक्ति का क्या अर्थ है। Option हमारा सही होता है A थोड़े दिन का सुक। ठीके। जब कोई कथन किसी प्रसंग विशेस में उद्रित किया जाता है तो उसे लोकोक्ति कहते है। एक चीज और है। लोकोक्ति और मुहाबरे में अंतर। लोकोक्ति में वाक्य पूर्ण होता है। जबकि मुहाबरे में वाक्य पूर्ण नहीं होता है कोशिन पूछा गया है। दिखान दिजेगा। कामाइनी के रशनकार हैं। कामाइनी के रशनकार कौन है। प्रसाद निराला पंत महादेवी वर्मा। तो यहां पर हमारा ऑप्शन सही होता है। यह जैसंकर प्रसाद। आमाइनी के रशेता हैं जैसंकर प्रसाद। ठीक है। नेक्स्ट है। निमलिकित में से रीतिकाल के कभी हैं। रीतिकाल के कभी कौन है। ओप्शन हमारा सही होता है। अब यह आसान से कोशन नहीं है। ध्यान दीजिएगा। इसमें कुछ कठीन कोशन भी हमने इंक्लिव्ट कियें। इसमें जितने भी कोशन हैं सभी एक्जाम में पूछे गए हैं और इनका लेबल इस्टांडर है। ब्रिंद रित काल के कभी हैं। यह तुलसी दास, कभीर दास, सूर दास यह सब किस काल के कभी हैं। भक्ति ना। चलिए। इन जो ब्रिंद हैं उनकी जो दोहे हैं वह बहुत फेमस हैं। इनकी कुछ कृतियां हैं। व्रिंद सत्साई। एक व्रिंद सत्साई है और नयन पचीसी है। पवन पचीसी है और इनकी जो जितनी भी रचनाएं हैं वह एक नाम याद रखिएगा व्रिंद ग्रन्थावली। व्रिंद ग्रन्थावली में सभी हैं। और कुछ रचनाएं हैं हमें याद नहीं आ रहा है। कि नेक्स्ट कॉस्टिन एक मुढ दो बात मुहावरिक आर्थ है। जब भी कॉस्टिन के साथ आप थोड़ा से डिटेल पढ़ेंगे न तो कम से कम डिटेल के साथ साथ ही वह माइंड में आकर वह आपको कॉस्टिन त्यार हो जाएगा। जब तक आप डिटेल नहीं पढ़ेंगे तो जरूरी नहीं यही कॉस्टिन आपके एक्जाम में पूछा जाए। यही चीज़ तो माली जे ना पूछे जाए। लेकर साइड के जो आप इंपॉर्टेंट पॉइंट एक्स्ट्रा पॉइंट त्यार कर रहे हैं कम से कम वह भी आ सकता है वह जाएगा या फिर नहीं आएगा तो उससे आप वह जो दिमाग में थोड़ा बहुत रहेगा उससे वह कोशन आपके त्यार रहेगा याद रहेग एक मुह दो बात मुहावरे का क्या आर्थ है ओप्सन आप सभी के सामने है चली ओप्सन वारा सही हो तसी अपनी बात से पलट जाना नेक्स है प्रतेक चरण में सोला मात्रा वाला चार चरणों का समात्रिक चंद कौन सा है प्रतेक चरण में सोला मात्रा वाला चार चरणों का समात्रिक चंद है ओप्सन वारा सही हो गए याँपे डी चौपाई आगे अध्रों में राग अमंद पिये अल्कों में मलेयज बंद किये तु अब तक सोई है आली आंखों में भरे बिहागरी पंक्ती में कौन सा रस है ओप्सन आप सभी के सामने है कि ओप्सन अमारा यहां पर सही होता है सी श्रिंग आर्रस नेक्स है अंधा कुवा नाटक के लेखक हैं अंधा कुवा नाटक के लेखक हैं कौन है कि ओप्सन अमारा यहां पर सही होता है लक्षमी नारायन लाल कि फ्रेंस यहां पर कोशन होते हैं कम्प्लीट आपको कैसे अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा किस तरीके कि कोशन आपको चाहिए वो भी बताएगा और हमेशा किदर आप लोग अपना फीडबैक और जितने भी हम कम से कम एंसर कुछ है अगर आप लोग सच में कुछ अच्छा से अटेम्ट करते तो आप लोग रिप्लाइज जरूर कर पाएंगे और हमेशा आप लोग रिप्लाइज जरूर किया करिए तो आज के सवाल की तरफ आज का सवाल आप सभी के लिए आज का सवाल आप सभी के लिए क्या है कामाइनी के रशनाकार है कामाइनी के रशनाकार कौन है प्रसाथ निराला पंत महादेवी बर्मा तो कॉमेंट सेक्षिन में कॉमेंट करके जरू बताए बिल्कुल भी आपको आलसीय नहीं बनना है एकदम से आप लोग एक्टिव हो जाएए अब न